जबी भी हम लोग technical analysis के बारे में चर्चा करते हैं उसमें सबसे पहले जो concept का नाम सुनने में आता है वो है support and resistance क्योंकि support and resistance technical analysis में सबसे ज़्यादा यूज होने वाला concept है तो support and resistance क्या है एंड ये क्यूं काम करता है चलिए उसके बारे में जानते है support एक price level होता है जहां traders buy करते हैं किसी product को जब उसका price fall कर रहा होता है क्योंकि उनको लगता है कि price अभी बहुत cheap है और उन लोग को कम दाम में वो product मिल रहा है on the other hand resistance होता है जब traders and investors को लगता है कि product का price बहुत जादा ही expensive हो गया है और उस price में further buying को resist करते है मतलब कि उस price में वो लोगर buy नहीं करते है और उनके हाथ में जो products already है उसको sell करते है profit के लिए so in short जब price support level पहुसता है traders buy करते है उस product और financial instrument को और जब price resistance levels पहुसता है तो traders sell करते हैं यह दो levels को price easily break नहीं कर पाता है यानि कि price resistance के उपर and support के नीचे जाने में difficulties face करना पड़ता है friends सबसे important चीज़ ध्यान रखने वाला यह है कि support and resistance कोई exact number या फिर exact price नहीं है जहाँ पे आके price जीवास करता है बलकि support and resistance एक price level है जो कि एक range of price को denote करता है यह HDFC bank का one day का चार्ट है जहां हम लोग एक strong support level को identify कर पा रहे हैं लेकिन अगर आप closely देखेंगे तो पता चलेगा कि exactly same price पे आके price जीवास नहीं कर रहा है थोड़ा बहुत उपर निचे से price जीवास किया है similarly यह British pound US dollar currency pair का 4 hour का चार्ट है जहां एक resistance level identify हो रहा है इधर भी आप देख सकते हैं कि कभी price 1.40181 से bounce कर रहा है तो कभी 1.40066 से bounce कर रहा है तो कभी different price से तो इससे आप लोग का पता चल गया होगा कि support and resistance एक price levels या range of prices है जो कि price easily तोर नहीं पाता है and वहाँ से bounce back करता है a few more examples तो support and resistance एक wall की तरह काम करता है जहां financial instruments का price hit करके reverse करता है price जितना बार hit करेगा धीरे धीरे wall उतना ही weak होता है and after some time price उस level को break कर देता है हां और एक चीज़ याद रखिएगा कि price जब कोई support को तोर देता है वो level उसके बाद resistance की तरह काम करता है and जब कोई resistance को तोरता है उसके बाद वो level एक support की तरह काम करता है हम लोगों को support and resistance के बारे में तो पता चल गया है लेकिन एक question ज़रूर arise होगा आपके मन में कि support and resistance काम क्यों करता है price इसी level पे आके क्यों bounce back करता है तो आपको जानना ज़रूरी है कि कोई भी market price supply and demand concept के उपर base करके होता है जो हम एक simple example को लोगे discuss करेंगे पकड़ दीजी एक marketplace है जहाँ पे आप product A को कम दाम में खरीदते है और बाद में उसको ज़्यादा price में base देते है profit के लिए एक दिन आप market में गए product A को खरीदने और देखा कि उसका price है 250 रूपीज आपको वो price महंगा लगा and आप वापस चले गए अगले दिन आप फिर गए और देखा कि price 260 रूपीज हो गया है तो आप फिर सब वापस चले गए लेकिन नेक्स दिन जब आप फिर गए तो देखा कि product A का price 220 रूपीज चल रहा है आपको वो price ठीक लगा and आप वो product खरीद लिए अभी जैसे आपको 220 रूपीज product A के लिए ठीक लगा है वैसे ही और हजारों लाखों लोगों को ऐसा ही लगा होगा और वो भी उस price में product A को purchase कर लिया होगा तो 220 price level पे suddenly बहुत ज़्यादा volume से buying के लिए product A का demand बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है जो कि supply and demand के अंदर एक imbalance create करता है and suddenly total demand of product A, total supply of product A को exceed कर जाता है and product का price फिर से बढ़ने लगता है क्योंकि market में जितना demand है उतना supply नहीं है तो ऐसे ही price increase होते होते पकल लिजिये price 255 तक पहुँच गया है and जो लोग already product A को hold कर रहे हैं उनको लगने लगा है कि price already बहुत बढ़ चुका है and यही time में product को sell करके profit book करने के लिए and suddenly traders product A को sell करना start कर देता है जिसके वज़ा से product A का supply increase होना start कर देता है and finally total supply of product A total demand को exit कर जाता है and price फिर से गिनने लगता है and यह सिल्चिला चलता ही रहता है 費 तो 220 rupees है हाँ एक demand zone जहां पर बहुत सारे बयार्स मार्के स्क्राइकत पर एक्टिव हो रहे है and aggressively product A को buy कर रहे है जिसके वजह से demand increase हो रहा है and product का price भी increase हो रहा है and 255 rupees है supply zone जहां पर बहुत सारे sellerस market पर एक्टिव होके aggressively product A को sell कर रहे है and supply बहुत बढ़ जाने के लिए product का price decrease हो रहा है Friends, demand zone is nothing but a support level and on the other hand supply zone एक resistance level है We hope के आप लोगों को support and resistance क्या है and वो market में supply and demand concept के लिए ही work करता है, वो knowledge मिल गया होगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में and ऐसे ही technical analysis के और भी videos देखने के लिए बने रही है हम लोगों के साथ, तब तक के लिए take care and happy trading